नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप व्हिपिंग क्रीम जो केक के ऊपर लगती है वो वाली व्हिपिंग क्रीम आप घर पर ही कैसे व्हिप करें, वो भी बिना इलेक्ट्रिक बीटर्स के। आप नॉर्मल इसे ब्लेंडर के साथ ही कर सकते हैं और वही परफेक्ट टेक्सचर आएगा जो मार्केट में आता है। और बस आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया व्हिपिंग क्रीम हुई है। बस आज वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी, क्योंकि मैंने आपके साथ काफ़ी तरह के केक शेयर किए और आप हर बार बोलते हैं कि व्हिप क्रीम कैसे करें, बिना इलेक्ट्रिक बीटर हमारे पास नहीं है, तो आप नॉर्मल ब्लेंडर से भी इसे कर सकते हैं। उसके लिए आप कोई भी कंपनी की व्हिपिंग क्रीम ले सकते हैं, मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाती है। कोई भी बर्तन ले लीजिए या कोई बाउल ले लीजिए, इस तरह से इसके अंदर मैंने व्हिपिंग क्रीम डाल दी है और इसे ब्लेंडर की मदद से चलाते जाना है और इसे इस तरह से व्हिप करते जाना है। अब ख़ास बात आपको ये ध्यान रखनी है कि जब भी आप व्हिपिंग क्रीम करें किसी भी चीज़ के लिए, पेस्ट्री के लिए, केक के लिए, किसी के भी लिए, तो जो भी आप वो चीज़ बना रहे हैं, व्हिप क्रीम कर रहे हैं, तो एक घंटा पहले इसे बाहर निकाल कर रख दें। वैसे तो हम इसे फ्रिज में रखते हैं, तो एक घंटा पहले ही आपको इसे बाहर निकाल कर रख देना है। और वैसे तो इसे इलेक्ट्रिक बीटर से किया जाता है, पर वो सभी के घर पे अवेलेबल नहीं होता है, तो ब्लेंडर की मदद से इसे करते जाना। इसी तरह से इलेक्ट्रिक बीटर से क्या होता है, तीन से चार मिनट में या दो से तीन मिनट में हो जाती है। ब्लेंडर से छः से सात मिनट लगेंगे, ज़्यादा होगी तो आठ से दस मिनट, पर हो तो कंफर्म ही जाएगी। तो बस इसी तरह से चलाते जाए। आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसकी कंसिस्टेंसी बदलती जा रही है। पहले कैसी थी और अब कैसी हो गई है। धीरे धीरे होगा, आपको वक्त थोड़ा देना पड़ेगा, पर ब्लेंडर से भी हो जाता है। अभी आप देख सकते हैं वो जो व्हिप क्रीम का जो केक पे लगाने वाली व्हिप क्रीम होती है ना, उसका टेक्सचर नहीं आया। अभी इसमें सॉफ्ट पिक्स आए हैं, हमें स्टीफ पिक्स आने तक करना है। तो बस इसी तरह से चलाते जाए और इसे करते जाएं। और आप देख सकते हैं इसमें स्टीफ पिक्स आ गए। और अब आप ये वाली व्हिपिंग क्रीम को किसी के भी ऊपर लगा सकते हैं, अपने मनपसंद डेजर्ट या फिर केक या पेस्ट्री पर लगाए। एकदम परफेक्ट टेक्सचर वाली आपकी ये व्हिपिंग क्रीम तैयार है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.